दोस्तों, अगर आप किसी सरकारी या गैर सरकारी कंपनी में काम करते हैं या कहीं भी कोई भी काम करते हैं और उसका हिसाब रखने के लिए आप किसी कॉपी या कैलेंडर में नोट करते हैं, तो दोस्तों आज के बाद ये सब करना आप भूल जाएँगे, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिसमें आप प्रतिदिन हाजिरी और गैर हाजिरी भर सकते हैं। साथ ही इस ऐप में आप ओटी हाफ डे और लिव भर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत कुछ इसमें आप कर सकते हैं। दोस्तों, ज़्यादा देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, इस ऐप का नाम है सेल्फ अटेंडेंस। यह ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, आगे स्टेप बाई स्टेप हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर से इस ऐप को इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल होने के बाद इस ऐप को ओपन करना है। ऐप ओपन होने के बाद स्क्रीन पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे तरफ राइट साइड में प्लस आइकन पर क्लिक करना है। अब यहाँ ऐड सब्जेक्ट और वर्क में आपको अपनी जॉब या कंपनी का नाम एंटर करना है और नीचे ऐड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब ऊपर में आपने जो कंपनी ऐड किया उस नाम पर क्लिक करना है और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आपको स्क्रीन पर वर्तमान समय का एक कैलेंडर दिखाई देगा। यहाँ आपको अपनी हाजिरी या उपस्थिति भरने के लिए सबसे पहले तारीख पर क्लिक करना है। जैसे ही आप तारीख पर क्लिक करेंगे आपके सामने सात अलग-अलग मेन्यू लिस्ट दिखाई देगा। यहाँ आपको सबसे ऊपर में प्रेजेंट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तारीख में हरा रंग हो जाएगा। उसके बाद आपकी उपस्थिति यहाँ दर्ज हो जाएगी। अब गैर हाजिरी भरने के लिए आपको यहाँ तारीख पर क्लिक करना है और यहाँ लिस्ट मेन्यू में से एब्सेंट पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तारीख का रंग लाल हो जाएगा और आपकी अनुपस्थिति दर्ज हो जाएगी। यहाँ आपको लिव दर्ज करने के लिए मोर ऑप्शन पर क्लिक करके हॉलिडे पर क्लिक करना है, फिर आपका लिव इसमें दर्ज हो जाएगा। इसी तरह से आप यहाँ हाफ डे, ओटी, शिफ्ट दर्ज कर सकते हैं। आपको यहाँ अपनी हाजिरी या गैर हाजिरी को मिटाना है, तारीख पर क्लिक करके नीचे में क्लियर पर क्लिक करना है, फिर मिट जाएगा। दोस्तों, एक महीना में आपका कितना हाजिरी, गैर हाजिरी, हाफ डे और ओवरटाइम हुआ है, यह सब आपको इस ऐप के नीचे में दिखाई देगा।
पिछले महीने का अटेंडेंस देखना रहेगा तो आपको ऊपर में टॉप लेफ्ट साइड में प्रेब पर क्लिक करना है और अगले महीने का देखना है तो नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अगर आपको सभी महीने का टोटल अटेंडेंस देखना रहेगा तो नीचे में अटेंडेंस फॉर this month के साइड में एरो आइकन पर क्लिक करना है, यहाँ ऑल मंथ को सेलेक्ट करना है, फिर आपका सभी महीना का टोटल अटेंडेंस जुड़कर दिखाई देगा। दोस्तों, इस तरह से आप अपनी मोबाइल फ़ोन में अपना अटेंडेंस भर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारा यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही कमेंट ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।